Hello friends, Radhe Krishna, kirti Goel ki rasoi mein aapka बहुत-बहुत swagat hai. मैं आपके लिए लेकर आई हूँ kuttu के आटे की पूड़ियाँ। आप देख सकते हैं पूड़ी बहुत बढ़िया बनी हुई है और मैं आपको इसको तोड़कर दिखाती हूँ कितनी बढ़िया क्रिस्पी बनी है, बिल्कुल फूली फूली सी, बिल्कुल ख़राब नहीं हुई है, कोई ऑयल नहीं है इसमें। और मैंने यहाँ पे सूखे आलू लिए हुए हैं, दही लिया हुआ है, vrat ki thali हमारी रेडी है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे लिए हुए हैं तीन आलू उबाल कर रखे हुए हैं। मैंने medium size का हाफ बाउल यहाँ पे kuttu का आटा लिया हुआ है। तो हम सबसे पहले फ्रेंड्स क्या करते हैं, ये जो आटा है लगभग 80 से 100 gram होगा। तो सबसे पहले हम करते हैं एक बर्तन में आटा और इसमें एक आलू मैश करना है हमें। आलू को मैश करके हम साइड में रख लेंगे जब तक इसे ठंडा होने देंगे। गर्म आटे में नहीं मिक्स करना है वरना आटा हमारा ढीला हो जाएगा, थोड़ा सा अच्छा नहीं गूंदेगा। तो इसको तो हम साइड में रख देते हैं। और अब हम क्या करते हैं, हमने जो आलू दो रोके हुए हैं उन दो आलूओं को मोटा मोटा फोड़ेंगे, जिससे कि हम जो सूखे आलू बनाएंगे वो बढ़िया से रेडी हों। तो इस तरीके से मैंने आलू को ले लिया है और हाथ की सहायता से इसको ऐसा मोटा मोटा फोड़ लिया है। आप प्लीज़ आलू थोड़ा देख कर करिए, आलू हमारा काफ़ी गर्म हो रहा है। तो इसको इस तरीके से करना है, मैश नहीं करना है बिल्कुल भी, ना बहुत ज़्यादा मोटा ना जब बिल्कुल मैश करना है, इसको नॉर्मल रखना है टुकड़ों में। तो आलू हमारा बिल्कुल रेडी हो गया है। ये देखिए आप इस तरीके से मैंने किया हुआ है, आप भी इस तरीके से करिए। Vrat ki thali बहुत बढ़िया बन के रेडी होगी। एक साइड में गैस ऑन करके मैंने फ्रेंड्स कढ़ाई रखी हुई है, उसमें दिया हुआ है मैंने थ्री spoon desi ghee। ये गर्म हो गया है, देखिए आप गर्म हो रहा है बहुत बढ़िया से। इसमें मैं सबसे पहले ऐड करूंगी methi dana। तो methi dana सेहत के लिए भी बहुत अच्छा होता है और बादी वगैरह के लिए भी अच्छा होता है, बॉडी में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती। मैं सूखे आलू हैं या फिर ऐसी कोई सब्जी जो बादी वाली सब्जियां होती हैं उनमें methi dana ही ऐड करती हूँ, बढ़िया रहता है, बिल्कुल भी सब्जी नुकसान नहीं करती। तो यहाँ पे methi dana हमको अच्छे से भून लेना है, काला नहीं होने देना है वरना methi dana हमारा जल जाएगा। कलर चेंज होने तक हम इसको अच्छे से चलाएंगे। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया से रेडी हुआ है ये। बस हल्का सा और कलर चेंज हो जाए, उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे टू pinch hing। तो आप देखिए methi dana हमारा लगभग रेडी हो गया है। हम यहाँ पे ऐड करते हैं टू pinch hing। और जो आलू हमने लिया हुआ है उसमें मैंने senda namak ऐड करा है, आप अपने swad anusar senda namak ले सकते हैं। इसको बढ़िया से मिक्स कर लेना है। आप देख सकते हैं मैंने इसमें अभी मिर्ची वगैरह कुछ भी यूज़ नहीं की है। मिर्ची मैं बाद में यूज़ करूंगी, पहले से करूंगी तो ये आलू भूनते समय मिर्ची की दसक छोड़ेगा, खांसी छींक सब आना शुरू हो जाती है, सभी को बहुत परेशानी होती है, इसीलिए मिर्ची इसमें बाद में ऐड करती हूँ। आलू हमारा देखिए आप, एक साइड को मैं इसको ऐसे ही फैला के छोड़ दूंगी तो आप देखेंगे नीचे को कितना बढ़िया कलर आता है इसको पलट कर। आलू हमको स्लो फ्लेम पर रखना है, बहुत बढ़िया क्रिस्पी आलू तैयार होगा हमारा। अभी हमने स्लो फ्लेम पे किया हुआ है, बट थोड़ी थोड़ी देर में हम इसको तेज करके फिर कम करके इस तरीके से करेंगे। आलू देखिए आप पलट पलट कितना बढ़िया हो रहा है, एकदम क्रिस्पी, बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा आलू का, बहुत ही अच्छा आलू रेडी होगा। व्रत में इस तरीके से आलू बनाने का स्वाद ही अलग होता है। आप चाहें तो दही से दही से भी खा सकते हैं, चाहे तो kuttu के आटा की पूड़ी दही सब साथ में आलू वगैरह के ले सकते हैं, बना सही से भी अच्छा लगता है। इस तरीके से बनाइए, बहुत ही टेस्टी बनते हैं। और अब हम इसमें ऐड करेंगे फ्रेंड्स जो हमने मिर्ची ली हुई है, चार से पाँच मैंने हरी मिर्ची ली है और मिक्सी जार में बिना पानी के मैंने इसको पीस लिया है। पानी के साथ होगा तो अच्छे से नहीं होगा। और इसको हम मिक्स करते हैं क्योंकि आलू तो लगभग रेडी है हमारा।
तो ज़्यादा देर हमको इसको भुनने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना ही ऐसा कुछ है कि मिर्ची वगैरह लगेगी, कुछ नहीं। बहुत बढ़िया से हमारे आलू रेडी हो गए हैं ये। मैंने इसको मीडियम फ्लेम पर रख रखा है अभी। आप भी इस तरीके से चलाते रहिए बराबर आलू को। थोड़ा थोड़ा देर को छोड़कर फिर इसको पलटते रहेंगे ना तो ये नीचे से एकदम बढ़िया से कलर आने लगेगा, एकदम पिंक सा बहुत बढ़िया क्रिस्पी होते जाएँगे आलू। तो आलू तो हमारे लगभग रेडी हो रहे हैं फ्रेंड्स। और एक साइड में हमने रख रखा था एक आलू मैश करके और आटा रखा था, उसका भी बस हम आटा गूंद देंगे। हम क्या करते हैं इन आलूओं को एक बाउल में निकाल कर रख लेते हैं, क्योंकि क्या करना है हमको इसी कढ़ाई में पूड़ी भी उतारनी है। तो आलू हम अच्छे से मिक्स करके उसके बाद इन आलूओं को हम क्या करते हैं, एक बाउल में निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं किस तरीके से मैं इसको निकाल कर रखूँगी। देखिए, इसको तो हमने चला लिया है, अब हमने इसको निकालना है। कढ़ाई बिल्कुल साफ़ कर देनी है, इसी में हम बाद में desi ghee ऐड करेंगे फ्रेंड्स। और desi ghee मैं इसमें medium size का एक बाउल में desi ghee लेकर इसको ऐड करूँगी यहाँ पे। कढ़ाई बिल्कुल साफ़ है। और धीमी धीमी आंच पे मैं इसको गर्म होने रख दूँगी। यहाँ पे मैं घी दे रखती हूँ साइड में फ्रेंड्स। अब मैं लेती हूँ आटा और एक मैश करा हुआ आलू। इसको हम बिना पानी की सहायता से ही गूंदेंगे, ना ही पानी देंगे, ना ही नमक देंगे, क्योंकि अगर हम पानी और नमक ऐड करते हैं तो आटा हमारा बिल्कुल बेकार हो जाएगा, पूड़ी बनने लायक नहीं रहेगा। ऐसा हो जाएगा जैसे हम पकौड़ी के लिए आटा तैयार कर रहे हैं। नहीं, हमने पूड़ी बनानी है तो बिल्कुल पानी नहीं लेना है। इस तरीके से हाथ से मैश कर लेना है आलू को। बिल्कुल भी आलू ऐसा नहीं होना चाहिए इसकी डेलियाँ रह रही है, बहुत अच्छे से मैश हो जाएगा। पानी नहीं यूज़ करना है, ऐसे ही हमको करना है थोड़ा थोड़ा करके टाइट आटा गूंद कर रखना है, क्योंकि kuttu का आटा क्या होता है, थोड़ा देर बाद अगर आप आटा चेक करते हो बिल्कुल ढीला होता चला जाता है, पूड़ियाँ बनने लायक बिल्कुल नहीं रहता। तो हमको पानी नमक कुछ नहीं लेना, ऐसे ही अच्छे से टाइट आटा गूंद के रख लेना है। जिस तरीके से मैं कर रही हूँ आप भी इस तरीके से करिए, बहुत बढ़िया रेडी होगा। देखिए आटा गूंद के आया ना, थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगता है लेकिन बढ़िया सा आटा गूंद के रेडी हो जाता है। देखिए आप भी बनाइए, vrat ki thali बहुत अच्छे से रेडी होगी, बहुत बढ़िया पूड़ियाँ बनकर रेडी होंगी। बहुत से लोग कहते हैं हमारी पूड़ियाँ बन नहीं पाती हैं, जब हम उसको बेल कर तैयार करते हैं वो उठता नहीं है बिल्कुल भी चकले से। तो आप इस तरीके से बना लिए। प्लीज़ नमक नहीं डालना है, नमक डालने की वजह से होता है जो आप लोगों की पूड़ियाँ नहीं बनती हैं बढ़िया। आटा हमारा बिल्कुल रेडी हो गया है। आटा रेडी हो गया फ्रेंड्स, इसको हम साइड में रख देते हैं। एक साइड में मैंने घी गर्म होने रखा हुआ था कढ़ाई में। तो फ्रेंड्स अब हम क्या करते हैं, पहले तो हम लोइयाँ बना के अपनी पूड़ियाँ बेलते हैं। सबसे पहले हम एक छोटी सी पूड़ी तैयार करेंगे। Vrat ki thali है तो फिर व्रत के हिसाब से ही बननी चाहिए। एक छोटी सी पूड़ी लेंगे हम पहले बनाने के लिए, एक छोटा सा वो हम गाय के लिए निकालते हैं तो इसलिए हम पहले वो निकालेंगे। इससे एक चीज़ और होती है फ्रेंड्स, आप जब इसको घी में डाल के चेक करते हो तो घी का भी अंदाज़ा हो जाता है कि आपका पूड़ी सीखने के लिए घी अच्छे से गर्म हुआ है या नहीं।
तो एक तो हम गाय का भी निकाल देते हैं और हमारा घी का भी टेस्ट हो जाता है, घी अच्छे से गर्म हो रहा है या नहीं। और अब हम एक पूड़ी तैयार करते हैं। मैंने इसमें बिल्कुल भी किसी कैप या किसी भी प्लेट या कटर का इस्तेमाल नहीं किया है। नॉर्मल हम जैसे घर पे पूड़ियाँ बनाते हैं इसी तरीके से बनाएंगे, किसी भी टेक्निक का इस्तेमाल नहीं करना है, नॉर्मल तरीके से बनाना है। ये देखिए आप, अच्छे से पूड़ी हमारी रेडी हो गई। आप सेप देने के लिए साइड से ऐसे कर सकते हैं थोड़ा सा, क्योंकि kuttu का आटा है, जब वो बेलने के लिए हम करते हैं तो साइडों से थोड़ा सा हो जाता है। देखिए पूड़ी बढ़िया से उठ रही है ना। अब इसको थोड़ा सा ये देखिए आप ऐसे करके हाथ से करके रख लेना है, जिससे कि आटा हमारा स्लैब पर या चकले पर चिपके बिल्कुल भी नहीं। इस तरीके से मैं कर लेती हूँ इसको, चिपकता नहीं है, फिर उठाने में भी दिक्कत नहीं होती। घी गर्म हो गया फ्रेंड। अब हम क्या करते हैं, सबसे पहले छोटी सी पूड़ी जो हमने रेडी करी है उसको ऐड करेंगे। देखिए किस तरीके से फ्राई करते हैं हम। घी गर्म हो गया है फ्रेंड, पूड़ी भी तैयार हो रही है। देखिए आप, इसको अच्छे से इसके ऊपर घी डाल डाल कर हमको करना है करछी की सहायता से। इससे पूड़ी हमारी बढ़िया से फूल कर रेडी होगी, क्योंकि जब आप गेहूं के आटे की पूड़ी बनाते हो उसको करछी से हल्का सा प्रेस कर सकते हो, बट इसको प्रेस नहीं कर सकते हम। ये बहुत ही सॉफ्ट हो जाता है घी में जाकर, तो इसको इस तरीके से हल्के हाथ से करना है। ये तो गाय की पूड़ी रेडी हो गई है हमारी। तो अभी हम देखते हैं घी हमारा बढ़िया से रेडी हो गया है नहीं। देखिए घी कितना बढ़िया से गर्म हो चुका है, पूड़ी बनने के लिए बिल्कुल परफेक्ट है, ये बिल्कुल सही गर्म है। अब हम इसमें अपनी पूड़ी तलने के लिए डालेंगे। देखिए आप, इस तरीके से मैं डालूंगी इसमें। ऐसे बनाइए आप, पूड़ी बहुत बढ़िया बनकर रेडी होगी, फूली फूली सी, बिल्कुल भी घी नहीं भरेगा उसमें, बहुत बढ़िया क्रिस्पी पूड़ी बनकर रेडी होगी। बहुत हल्के हाथ से मैं कर रही हूँ फ्रेंड, इसको बिल्कुल भी प्रेस नहीं कर रही हूँ, ऊपर से थोड़ा सा इसको घी से कर रही हूँ मैं। इस तरीके से आप भी करिए। देखिए पूड़ी फूल गई ना, कितनी बढ़िया रेडी हुई है। आप भी बनाइए फ्रेंड, बहुत अच्छा बनता है खाने में, बहुत ही क्रिस्पी होती है। और व्रत में kuttu की आटे की पूड़ी, आलू, दही नहीं खाया तो मतलब ऐसा लगता है व्रत में कुछ खाया ही नहीं। व्रत का स्पेशल खाना तो हम मिस करते हैं। ये देखिए कितनी बढ़िया पूड़ी बनकर रेडी हुई है। इसको थोड़ा सा पलटते रहना है, क्रिस्पी बनकर रेडी हो जाती है। देखिए कितना बढ़िया कलर आया, बहुत ही क्रिस्पी बनकर रेडी हुई है। हमें इसको थोड़ा सा घुमा घुमा कर सेक लेना है। जो भी साइड में हल्का फुल्का घी होगा वो भी निकल जाएगा। वैसे तो नहीं भरा है इसमें, लेकिन फिर भी जब सेकने के बाद इसमें थोड़ा सा नज़र आता है, इसको हमें इस तरीके से कर लेना चाहिए। और इसी तरीके से हमें अपनी सारी पूड़ियाँ बनानी है। अब मैं एक और पूड़ी इसमें ऐड करती हूँ, मैंने बेल कर रखी हुई थी फ्रेंड साइड में। ये देखिए घी बढ़िया से गर्म हो चुका है।
अभी गैस की फ्लेम तेज़ है फ्रेंड, जब पूड़ी हमारी फूल जाएगी उसके बाद हम इसको सिम का कर देंगे। धीमा करने के बाद क्या होता है, जब हमारी फ्लेम धीमी हो जाती है, हल्की हो जाती है, सिम हो जाती है लोग कहते हैं, तो आप इसको पलटिए, फिर देखिए कितनी क्रिस्पी रेडी होती है। बस जब तक पूड़ी फूलती नहीं है ना तब तक गैस की फ्लेम को थोड़ा सा तेज़ रखना है, हमें बिल्कुल भी हल्का नहीं करना है। आप देखिए अगर तेज़ फ्लेम पर बराबर आप इसको सेकेंगे तो क्या होता है, ये ऊपर ऊपर से तो दिखता है कि सिक गया है, पर अंदर से कच्ची रह जाती है, बिल्कुल भी क्रिस्पी नहीं बनती, अच्छी नहीं बनती। हमको एकदम धीमा कर देना है फिर गैस को। अब इसको पलटते रहना है, कलर भी अच्छा आएगा, पूड़ी भी बढ़िया सी रेडी होगी हमारी। देखिए इस तरीके से हमको बनाना है। आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया पूड़ी बनकर रेडी हो रही है। बनाइए, एंजॉय कीजिए व्रत में, vrat ka khana मज़ेदार रेडी होगा आपका। देखिए कितनी बढ़िया है। अब मेरी एक साइड से सिक चुकी है, मैं दूसरी साइड से इसको सेक रही हूँ। कितनी बढ़िया पूड़ी बनकर तैयार हुई है। करछी को थोड़ा हल्के हाथ से ही साइड से लगाइए आप, क्योंकि बहुत सॉफ्ट हो जाता है आटा जब पूड़ी बनती है इसकी, तो हिसाब से थोड़ा हल्के हाथ से करिए। अब पूड़ी हमारी पूरी बिल्कुल तरीके से रेडी हो गई है, बहुत बढ़िया तरीके से। इसको थोड़ा सा ऐसे ही घुमाकर फ्रेंड्स, थोड़ा गर्म है, आप देख के करिएगा। पूड़ी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। हमने अपनी थाली भी रेडी कर ली है। आप फ्रेंड आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे दही भी ले लिया है, पूड़ी भी ले ली है और आलू भी हमारे बिल्कुल रेडी हैं। बहुत बढ़िया आलू बने। तो पहले हम क्या करते हैं, vrat ki thali है फ्रेंड, तो हम सबसे पहले निकालते हैं गाय की पूड़ी, जो हमने गाय के लिए निकाल के रखी हुई है। कहते हैं ना गौ माता के लिए सबसे पहले निकालना है इस तरीके से। ये देखिए ये हो गई हमारी, ये मैंने रख दी साइड में। अब हम, हम देख सकते हैं कितनी बढ़िया पूड़ियाँ रेडी हुई हैं। ये बहुत ही बढ़िया पूड़ी बन के रेडी हुई है। अगर आपको पसंद आती है आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करके बताइए कैसा बना है। kirti goel ki rasoi mein बहुत-बहुत swagat hai.